नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। हम सभी के घरों में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि काफ़ी पुरानी होती हैं, लेकिन उनमें कुछ ऐसी खासियत होती है जिसकी वजह से हम उन्हें इजीली फेंक नहीं पाते हैं, डिस्कार्ड नहीं कर पाते हैं और वो चीज़ें हमारे अलमीराज में किसी कोने में बस यूं ही पड़ी रहती हैं। ना तो उन्हें हम यूज़ कर पाते हैं और ना ही उन्हें फेंकते बनता है। और कभी-कभी शॉपिंग के दौरान, चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग हो या फिर ऑफलाइन, कुछ चीज़ें हमें बेहद पसंद आ जाती हैं लेकिन हम उन्हें ले नहीं पाते हैं, मन मार कर रह जाते हैं क्योंकि वो चीज़ें हमारी ज़रूरतों के हिसाब से नहीं बनी होती हैं। तो आज के एपिसोड में मैं कुछ ऐसे ही आइडियाज शेयर करूंगी जिसकी मदद से आप ऐसी चीज़ों को अपनी ज़रूरतों के हिसाब से ढाल पाएंगी, उन्हें एक नया रूप दे पाएंगी और इसे Jugaad कहते हैं। जी हाँ, Jugaad से काम करना अपने आप में एक प्रतिभा है। तो चलिए शुरू करती हूँ।
ये मेरी एक बहुत पुरानी कोटा की साड़ी है और इसके बॉर्डर और आंचल में रेशम के धागे से एम्ब्रॉयडरी किया गया है। तो साड़ी तो बीच से फट चुकी है, लेकिन ये एम्ब्रॉयडरी बिल्कुल इंटैक्ट है। इसका ना तो कलर फेड हुआ है और ना ही कहीं से इसका धागा निकला है। तो इतना इंट्रिकेट डिजाइन, इतना फाइन वर्क और इतना यूनिक पीस अब मिलना मुश्किल है। तो इसे रिटेन करने के लिए मैं एक Jugaad लगाऊंगी और उसके लिए सबसे पहले मैं साड़ी का जो फॉल है उसको अलग कर लूंगी। मैंने फॉल को बहुत ही केयरफुली अलग किया, लेकिन फिर भी चूंकि साड़ी पुरानी थी तो ये कहीं-कहीं से फट गई। तो उसे कवर करने के लिए मैंने इस तरह का पैच लगा लिया फेविक्रिल ग्लू की मदद से। आप देखिए यहाँ नीचे मैंने 2 पैचेस लगाए हैं और उसके बाद ये जो कढ़ाई वाला पोर्शन है इसे मैंने कट करके अलग कर लिया। तो सबसे पहले मैंने आंचल को अलग किया और उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं नीचे वाले बॉर्डर को काट कर अलग कर रही हूँ। ऐसे काम को करने के लिए अच्छा खासा स्पेस होना चाहिए ताकि आप साड़ी को पूरा अच्छे तरीके से फैला सकें और कट बिल्कुल स्ट्रेट हो, आपकी साड़ी आड़ी तिरछी ना कटे। और मैंने बिल्कुल एम्ब्रॉयडरी से सटाकर नहीं काटा है, 2 इंच ऊपर काटा है। मैं बिल्कुल डिटेल में आपको बता रही हूँ क्योंकि पुरानी चीज़ों के साथ जब आप काम करते हैं, Jugaad लगाते हैं तो बहुत ही ध्यानपूर्वक करना चाहिए, नहीं तो पूरा प्रोजेक्ट स्पॉइल हो जाता है और मेहनत भी बेकार चली जाती है। तो यहाँ आप देखिए मैंने जो 2 इंच छोड़ा था उसे इस तरीके से फोल्ड करके आयन कर ले रही हूँ और उसके बाद आलपिन की मदद से उसे अच्छे तरीके से सिक्योर कर लूंगी।
तो ये देखिए, ये जो किनारी है ये बहुत नीट आया है और कहीं से भी मुड़ा नहीं है, बिल्कुल सीधा है। तो इसे आयन करना बहुत जरूरी है। ऐसा करने से आपको बॉर्डर लगाने में किसी तरह की भी परेशानी नहीं आएगी और आपके काम में फिनिश भी आएगा। तो इस तरह से मैंने ऊपर और नीचे दोनों तरफ के बॉर्डर को तैयार कर लिया है।
तो मेरे पास ये एक पेस्टल शेड की जूट कॉटन की साड़ी पड़ी हुई थी, जिसे मैंने कई बार एज अ प्लेन साड़ी पहन चुकी हूँ। तो इस बॉर्डर को इसी साड़ी पे लगाऊंगी ताकि बॉर्डर भी यूज़ हो जाए और साड़ी को भी एक डिफरेंट और नया लुक मिल जाए। तो इसे कहते हैं एक तीर से दो शिकार।
तो साड़ी को इस तरह से फैला लेंगे, बिल्कुल कोई सिलवट वगैरह नहीं आना चाहिए, स्पेशली एजेस में। और उसके बाद इस बॉर्डर को मैं इसके ऊपर अरेंज करूंगी। तो इस तरह से बॉर्डर को अरेंज कर लिया और फिर वही तरीका कि आलपिन से इसे मैं सिक्योर कर दूंगी। तो इस तरह से मैं पूरी साड़ी तैयार कर ली हूँ। ये देखने से ऐसा लगेगा कि बिल्कुल साड़ी रेडी हो गई है, पूरा सिल चुका है, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी ये टेम्परली स्टिच किया गया है, सिर्फ मैंने आलपिन लगाया है और इस तरह से पूरा फैलाकर इसे सेट कर ले रही हूँ। मुझे साड़ियों का बहुत ज़्यादा शौक है, मेरे पास नहीं भी तो 40-45 साल पुरानी साड़ियाँ आपको मिलेंगी और मैं जल्दी से साड़ियों को डिस्कार्ड नहीं करती हूँ, उसका कोई ना कोई Jugaad निकाल ही लेती हूँ, क्योंकि मुझे साड़ियों से बेहद लगाव है। और ये देखिए, यहाँ मशीन स्टिच लगाया गया है, बिल्कुल किनारे से बहुत सफाई के साथ छोटे-छोटे टांके लगाए गए हैं ताकि वो दिखाई ना दे कि वहाँ पे जॉइंट है। और जो फॉल है उसे भी चेंज कर दिया गया है, नया फॉल लगा दिया गया है। और इस तरफ भी अगर मैं आपको बहुत नज़दीक से दिखाऊं तो जो सिलाई है वो बहुत ही किनारे से लगाया गया है, बहुत फाइन स्टिचिंग किया गया है ताकि वो दिखे ना कि वहाँ पे जॉइंट है, नहीं तो वो अच्छा नहीं लगेगा देखने में, फिर वो साड़ी जैसे लगेगी ही नहीं, वो लगेगा कि कोई बेडशीट जॉइन कर दिया गया है। और ऊपर की तरफ का जो बॉर्डर है उसमें एम्ब्रॉयडरी नहीं किया हुआ है, उसमें सिर्फ इस तरह का प्रिंट किया हुआ है, क्योंकि ये पोर्शन हम अंदर टक इन करते हैं, खोसते हैं, तो इसलिए इस तरफ एम्ब्रॉयडरी नहीं है। लेकिन मैंने दोनों तरफ के बॉर्डर को ज्वाइन किया है और अब मैं इसे पहन कर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, मैं जनरली इसी तरह से कैजुअल वे में साड़ी को पहनती हूँ, लेकिन चूंकि इसका आंचल इतना सुंदर है, इसे इस तरह से खोल कर पहनने से ज़्यादा सुंदर लगेगा। और इसका फॉल भी बहुत अच्छा आ रहा है और मेरी खुशी का तो ठिकाना नहीं, क्योंकि इतना कीमती चीज़ मैंने रिटेन कर लिया और कहीं से भी ये पुरानी साड़ी लग भी नहीं रही है, बिल्कुल नया गेटअप आ गया है और एक सुंदर सी चीज़ बर्बाद होने से बच गई।
और आगे शादियों का मौसम आने वाला है, तो हमारे पास जितनी भी भारी भारी साड़ियां हैं, लहंगे हैं, उनको हम निकालेंगे और कुछ तो नई खरीदारी भी करना चाहेंगे। लेकिन होता ये है कि ये सारी जो भारी भारी साड़ियां, लहंगे होते हैं वो काफ़ी महंगे आते हैं और उन्हें हम बस 3-4 बार एट the most, कभी कभी तो उतना भी नहीं पहन पाते हैं, क्योंकि हर ओकेजन पे सेम साड़ी सेम लहंगा तो नहीं <laughs> पहना जा सकता। हाँ, पहना क्यों नहीं जा सकता, लेकिन हम पहनना चाहते नहीं हैं, हम चाहते हैं कि कुछ नया पहने। तो इसी से रिलेटेड आइडिया शेयर करूंगी जिसकी मदद से आप जो भी आपके पास पुरानी साड़ियां हैं उनको एक नए ढंग से प्रेजेंट कर पाएंगी और बिना किसी मेहनत के, बिना किसी खर्च के। और फिर जब आपका फंक्शन ओवर हो जाता है, बीत जाता है, तो वापस से आप उस साड़ी को नॉर्मल जैसे पहनती हैं वैसे पहन पाएंगी। बहुत कमाल का आइडिया है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता है इसे तैयार करने में। तो चलिए दिखाती हूँ।
तो ये एक बनारसी सिल्क साड़ी है और नवरात्र के दौरान जिस दिन हमें कुछ येलो पहनना था मैंने इसे पहनने का सोचा, लेकिन ये साड़ी मैं पहले बहुत सारे ओकेजन पे पहन चुकी थी, तो मुझे कुछ डिफरेंट चाहिए था।
तो इसके लिए मैंने अपना एक बहुत ही पुराना कॉन्ट्रास्ट कलर का दुपट्टा यूज़ किया
और इसे मैं इस साड़ी में ज्वाइन करूंगी और आंचल की तरफ से इसे ज्वाइन करूंगी। <laughs> लेकिन प्रॉब्लम ये था कि जो दुपट्टे की चौड़ाई है और जो साड़ी की चौड़ाई है वो मैच नहीं हो रहा था। दुपट्टे का चौड़ाई साड़ी की चौड़ाई से कम था, ये देख सकती हैं आप। तो इसके लिए मैंने जो नीचे का पोर्शन है उसे बराबर रखा इस तरह से, और ऊपर का पोर्शन थोड़ा सा नीचे से ही ज्वाइन करने का सोचा, क्योंकि ऊपर तो हम उसे टक इन करेंगे, अंदर की तरफ खोसेंगे तो वो तो दिखेगा नहीं। तो इसलिए ज़रूरी ये था कि जो नीचे का पोर्शन है उसे बराबर रखा जाए। और यहाँ मैं कोई मशीन स्टिच नहीं कर रही हूँ, सिंपल सा इसे कच्चा कर रही हूँ, यानी कि छोटा छोटा मैं इसमें टाँका लगा रही हूँ, ताकि फंक्शन ओवर होने के बाद मैं बस इसे बहुत इजीली खोलकर निकाल सकती हूँ। तो इसे ज्वाइन करने में मुझे मुश्किल से 10 मिनट लगा और ये देखिए, ये मैंने ज्वाइन कर लिया इसको। अब मैं जो सामने का आंचल होता है इसे मैं सीधा पल्ला जैसा पहनूंगी, तो सामने का जो आंचल है उसे इस तरह से प्लीट कर लूंगी।
तो ये देखिए, ये प्लीट्स तैयार हो गया और अब इसे मैं आयरन कर लूंगी इस तरह से। पिन लगाकर इसे अच्छे से आयरन कर ले तो ये अपनी जगह से बिल्कुल नहीं खिसकेगा और बहुत नीट लगेगा देखने में। और ये देखिए, पहनने के बाद ये साड़ी बिल्कुल डिफरेंट लग रही है और बहुत नीट लुक आया है। कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि बहुत क्लमजी है या शैबी लुक है। और हाँ, मैं इससे पहनकर क्लिपिंग लेना भूल गई, इसलिए जो मेरे पास था वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि साड़ी पहनकर तैयार होने के बाद उस माइंड फ्रेम में ये ध्यान ही नहीं रहा कि मैंने इसका वीडियो बनाया है और इसको पूरा कंप्लीट शूट करना है, और इसी चक्कर में ये मिस हो गया। बट एनीवेज, आपको इतना तो आइडिया लग ही गया होगा कि आप इस तरह की भारी वाली साड़ी को एक नया लुक, एक नया गेटअप किस तरह से दे सकती हैं Jugaad लगाकर।
अब जो मैंने सोफा कवर में क्या Jugaad लगाया है वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे लिविंग रूम में दो सेट है सोफा का। मेरे लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हैं 3 सीटर है और उसके बगल में 1 सीटर है, और फिर राइट हैंड साइड में भी एक 3 सीटर है लंबा वाला और उसके बगल में 1 सीटर है।
ये beige colour quilted 5 seater velvet sofa cover मैंने ऑनलाइन मिंत्रा से लिया। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चूंकि इसका फैब्रिक वेलवेट का है और ये क्विल्टेड है, इस वजह से बैठने वाले को बहुत ही सॉफ्ट फील देता है। और इसके पीछे का फैब्रिक भी बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है और इसे आप मशीन में भी आराम से धो सकती हैं। और ये रिंकल फ्री है तो इसमें आयरनिंग की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती है, तो किसी तरह की भी मेंटेनेंस की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और इसमें दो 3 सीटर कवर्स हैं और दो 1 सीटर कवर्स हैं, तो टोटल 6 पीसेस मुझे मिले, जबकि मुझे चाहिए थे 7 पीसेस। तो अगर मैं इसका 2 सेट खरीदती तो वो बेकार का वेस्ट हो जाता। तो इसलिए मैंने एक Jugaad लगाया कि जो सोफा बैक था वो मुझे यूज नहीं करना था, क्योंकि वो बहुत एक हैवी लुक देता और बहुत एक मोनोटोनस लुक देता।
इसके साथ जो इसका सोफा बैक आया था उसको मैंने दूसरे वाले सोफा का ये नीचे का सीटर बना लिया। लेकिन प्रॉब्लम ये था कि जो सोफा बैक था वो इसके साइज का नहीं था, छोटा था।
तो उसके लिए जो सिंगल सीटर सोफा बैक था उसको मैंने इस तरह से पीछे के साइड में ज्वाइन कर दिया। तो अब इसकी चौड़ाई पूरे अच्छे तरीके से कवर हो जा रही है। तो एक ही सोफा कवर सेट में मैंने 2 सोफा सेट का कवर निकाल लिया।
तो उम्मीद करती हूँ आज के ये आइडियाज़ आपको यूज़फुल लगे हों। तो इसे एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करने से मेरे नए वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल जाया करेगी। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो इसी के साथ मिलती हूँ अगले हफ्ते एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।